ऑपरेटर के साथ swing trading. जी हां, इस वीडियो में मैं आपको यह बताने वाला हूं कि कैसे आप ऑपरेटर के साथ ट्रेड कर सकते हैं, कैसे आप ऑपरेटर के साथ साथ पोजीशन बना सकते हैं। यह वीडियो मेरी बाकी वीडियो की तरह नहीं है जहां मैंने आपको FII का डेटा बनाना सिखाया था और उसके बेसिस पे आप ट्रेड्स लेते थे। मेरे पिछले वीडियो में काफी कमेंट्स आए थे कि FII का डेटा तो 15 दिनों के बाद अपडेट होता है, तो क्या 15 दिन पुराने डेटा के बेस पे ट्रेड लिया जा सकता है? तो इसका जवाब है बिल्कुल लिया जा सकता है। देखिए, FII किसी भी सेक्टर में 10-15 दिन के लिए एंट्री नहीं करते, वो कम से कम 2-3 महीनों के लिए एंट्री करते हैं। लेकिन आज मैं आपकी ये प्रॉब्लम भी सॉल्व कर दूंगा। आपको मार्केट बंद होने के कुछ ही देर में पता चल जाएगा कि बड़े प्लेयर्स ने किन सेक्टर्स में अपने होल्डिंग्स को बढ़ाया है। अगर आपने इस वीडियो को ध्यान से देख लिया तो आज आप ये सीख कर उठेंगे कि swing trading में बड़े प्लेयर्स के मूव्स को कैसे कैप्चर करते हैं। क्योंकि याद रखिए, जितने भी म्यूचुअल फंड्स, FIIs या हेज फंड्स हैं, उनके पास हमसे कई ज्यादा डेटा होता है और उन्हें वो पता होता है जो हमें कभी नहीं पता। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम हम चलते हैं अपने स्क्रीन पर। इस swing trading सेटअप में सिर्फ दो स्टेप्स हैं, सेक्टर रोटेशन और stock selection. सेक्टर रोटेशन का मतलब है कि बड़े प्लेयर्स अभी किस सेक्टर से पैसा निकालकर किस सेक्टर में डाल रहे हैं। देखिए, एक बात हमेशा याद रखिए, stock market में कितनी भी बड़ी करेक्शन हो, एक दो सेक्टर हमेशा ऐसे होते हैं जो पॉजिटिव होते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे कोविड के टाइम में आपने देखा होगा कि लगभग सारे ही सेक्टर्स में फॉल आई थी, लेकिन फार्मा अकेला ऐसा सेक्टर था जो पॉजिटिव था। तो इससे हमें समझ आता है कि बड़े प्लेयर्स का अभी मूवमेंट कैसा चल रहा है। देखिए, एक बात मैं आपको बता दूं, जिसने भी सेक्टर रोटेशन सीख लिया, stock market में उसे पैसा कमाने से कोई नहीं रोक सकता। सेक्टर रोटेशन के लिए हम यहां पे एक प्लेटफॉर्म का यूज करने वाले हैं जिसका नाम है स्टॉकएज। स्टॉकएज को आप किसी भी डिवाइस में यूज कर सकते हैं। अगर आपको फोन में यूज करना है तो इसके एंड्रॉयड और आईओएस दोनों ऐप्स अवेलेबल हैं, और अगर आप लैपटॉप या डेस्कटॉप यूज करते हैं तो इसकी वेबसाइट भी अवेलेबल है। इसके लिए गूगल में आपको स्टॉकएज सर्च करना है और जो सबसे पहला वेबसाइट खुलकर आएगा उस पर आपको क्लिक करना है। अगर आप इस वेबसाइट को ओपन करेंगे तो आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा। अगर आप थोड़ा सा नीचे जाएंगे तो यहां पे आपको प्रो एनालिटिक्स दिख रहा होगा। देखिए, ये अभी तो पेड है, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने वाला हूं जिससे आप इस प्रो वर्जन को फ्री में यूज कर सकते हैं। यह तरीका मैं अपने वीडियो में थोड़ी देर में बताऊंगा, लेकिन फिलहाल आप इस कॉन्सेप्ट पे फोकस कीजिए। देखिए, प्रो एनालिटिक्स में आपको तीन ऑप्शंस दिख रहे हैं, लेकिन यहां पे आपको सेक्टर रोटेशन पे क्लिक करना है। इसे ओपन करते ही आपको तीन ऑप्शंस दिख रहे होंगे, ब्रेड्थ, डिलीवरीज और वीवैप। सबसे पहले मैं आपको ब्रेड्थ के बारे में समझाता हूं। यहां पे आपको कई सारे सेक्टर्स दिख रहे होंगे। ब्रेड्थ आपको उन सेक्टर्स के स्ट्रेंथ को बताता है। एग्जाम्पल के तौर पे जो रेटिंग सेक्टर है उसके 93% stocks आर एस के ऊपर ट्रेड कर रहे हैं, 93% stocks 50 RSI के ऊपर ट्रेड कर रहे हैं, 93% stocks 20 SMA के ऊपर हैं। इसका मतलब है कि 93% ऐसे stocks हैं जो 20 मूविंग एवरेज के ऊपर ट्रेड कर रहे हैं। इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि सेक्टर के 93% stocks ऐसे हैं जो इन सभी पैरामीटर्स के ऊपर ट्रेड कर रहे हैं। इसका मतलब है कि सेक्टर में अंदर से स्ट्रेंथ है। और आप मेरी एक बात हमेशा याद रखिएगा, अगर आपके सेक्टर में स्ट्रेंथ नहीं है तो आप उस सेक्टर के कितने भी अच्छे स्टॉक को ले लो, वो ऊपर जाएगा या नहीं इसकी कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि आपके उस पूरे सेक्टर में कोई भी बड़ा प्लेयर नहीं बैठा है। और स्टॉक में मूवमेंट आएगी या नहीं ये उसके पैसे से डिसाइड होता है, ये आपके 3-4 लाख रुपए से डिसाइड नहीं होता। खैर, अब हम वापस आते हैं अपने कॉन्सेप्ट पे। अगर हम एग्जांपल ले इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की, तो यहां पे आप देख सकते हैं 93% ऐसे stocks हैं जो आर एस 55 के ऊपर ट्रेड कर रहे हैं, 86% ऐसे stocks हैं जो आर एस I 50 के ऊपर ट्रेड कर रहे हैं, 91% stocks 20 EMA के ऊपर ट्रेड कर रहे हैं। तो इस परसेंटेज से भी आपको अंदाजा लगता है कि उस पूरे सेक्टर में कितनी स्ट्रेंथ है। और अगर आपको परसेंटेज में नहीं समझना तो आप इसे ऐसे समझ सकते हैं कि जो सेक्टर जितना डीप ग्रीन होता जा रहा है, इसका मतलब है कि वो सेक्टर उतना स्ट्रांग होता जा रहा है। एग्जाम्पल के तौर पे आप रेटिंग्स देख सकते हैं, काफी डीप ग्रीन है। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बहुत ज्यादा डीप ग्रीन है। यहां पे आप देख सकते हैं जब 86% stocks इसके आर एस I 50 के ऊपर थे, यानी ये 93% से कम स्ट्रांग है। तो यहां पे आप देख सकते हैं कि इसकी ग्रीन की स्ट्रेंथ भी कम हो गई है। यहां पे अगर आप धीरे-धीरे नीचे जाएं तो आप देख सकते हैं कि ये सेक्टर्स थोड़ी वीक होती चली जा रही है, क्योंकि यहां पे ग्रीन की स्ट्रेंथ भी कम हो गई है। आप इससे भी अंदाजा लगा सकते हैं। देखिए, मैं आपको अपनी स्ट्रेटजी बताता हूं। मैं कभी भी टॉप 2 या टॉप 3 सेक्टर्स में स्विंग ट्रेड नहीं करता, क्योंकि वो सेक्टर ऑलरेडी बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो चुके हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे 93% स्टॉक जो है 55 यानी आर एस 55 के ऊपर ट्रेड कर रहे हैं, तो ऊपर जाने का होराइजन बहुत ही कम हो गया है। मुझे ऐसे सेक्टर्स चाहिए जो अभी ग्रोथ फेज में है, जिनमें अभी थोड़ा पैसा डलना शुरू हुआ है। तो इसके लिए आप थोड़ा सा नीचे जाएं और अगर आप देखें यहां पे नीचे आपको एग्रीकल्चर सेक्टर दिख रहा है। अगर आप इसमें क्लिक करें, अब मुझे इस सेक्टर का डेट वाइज ब्रेथ देखना है, यानी मुझे देखना है कि ये सेक्टर 4 सितंबर में कितनी स्ट्रांग है, 3 सितंबर में कितनी स्ट्रांग थी, सेकंड सेक्टर में क्या उससे कम स्ट्रांग थी। तो यहां पे आप देख सकते हैं मुझे ब्रेथ का ऑप्शन आ रहा है। इसे क्लिक करने के बाद आप यहां पे डेट वाइज और इंडस्ट्री वाइज दोनों तरीके से ब्रेथ देख सकते हैं। तो मैं जनरली यहां पे डेट वाइज ब्रेथ देखता हूं। तो यहां पे आप देख सकते हैं 4 सितंबर में 81% स्टॉक आर एस 55 के ऊपर थे, 91% stocks R S I 50 के ऊपर, 91% stocks S M A 20 के ऊपर, अगर यहाँ पे एक दिन पहले आता हूं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये नंबर चेंज नहीं हुआ। इसका मतलब है कि स्टॉक उतनी ही मोमेंटम और उतनी ही स्ट्रेंथ में थी, लेकिन यहाँ पे 50 आरएसआई में यहाँ पे 92 था और यहाँ पे आप 91 है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लगभग सेम ही है। इसके बाद अगर हम 20 SMA को देखें तो थर्ड सितंबर के दिन जहां 93% stocks 20 SMA के ऊपर थी, वहीं फोर्थ सितंबर के दिन 91% stocks 20 SMA के ऊपर है, यानी यहां पे थोड़ी सी गिरावट हुई है पर उतनी भी बड़ी नहीं है। यहां पे 50 SMA में देखिए आप 90% stocks थर्ड सितंबर के दिन, फोर्थ सितंबर में 91%। देखिए यहां पे मुझे ओवरऑल ग्रोथ नजर नहीं आ रही, क्योंकि यहां पे अगर आप देखिए 81 81 है, 92 से थोड़े कम हुए, 93 से थोड़े कम हुए, तो यहां पे मुझे ग्रोथ पैटर्न नजर नहीं आ रहा। मुझे उन सेक्टर्स में ट्रेड करना है जहां पे ग्रोथ पैटर्न नजर आए। अगर हम यहां पे थोड़ा पीछे जाएं तो यहां पे आप देख सकते हैं हेल्थ केयर और एफएमसीजी सेक्टर दिख रहा है। तो चलिए अगर हम इसे देखें तो यहां पे इसके बाद मैं ब्रेथ पे जाता हूं, यहां पे मैं देख सकता हूं डेट वाइज ब्रेथ। यहां पे देखिए सेकेंड सितंबर के दिन 68% stocks आर एस 55 के ऊपर है, थर्ड सितंबर के दिन 69%, यानी इसमें थोड़ी ग्रोथ नजर आई, और फोर्थ सितंबर के दिन इससे थोड़ी और ग्रोथ नजर आई। यहां पे अगर हम देखें तो सेकंड सितंबर के दिन 90% stocks आरएसआई 50 के ऊपर है, थर्ड सितंबर के दिन वो थोड़े से घट के 86% जरूर हुए, लेकिन ये इतना सब्सटैंशियल डिफरेंस नहीं है। यहां पे अगर ये 86% है तो यहां पे ये बढ़ के 90% भी तो हो गया। यहां पे देखिए 86% थोड़ा सा कम हुआ, 85 और 86, यानी एक स्टेबल और या फिर ग्रोथ पैटर्न तो दिख रहा है। यहां पे देखिए 50 SMA में स्टेबल पैटर्न है, 100 SMA में स्टेबल पैटर्न है, लेकिन यहां आप जितना नीचे जाते जाएंगे आपको यहां पे ग्रोथ नजर आएगी। तो ये एक वैसा सेक्टर है जिसमें मैं ट्रेड कर सकता हूं क्योंकि इसमें मुझे ग्रोथ का होराइजन दिख रहा है। इसी तरह अगर मैं पीछे जाऊं तो यहां पे एफएमसीजी सेक्टर दिख रहा है। यहां पे अगर मैं इसे खोलने के बाद ब्रेथ पे जाऊं तो आप यहां पे देख सकते हैं कि 66% ऐसे stocks थे जो आज बढ़ के 68% हुए। ये स्टेबल है क्योंकि दोनों में 86 86 है, इसमें एक अच्छी ग्रोथ देखने को मिली है। आप देख सकते हैं 85% ऐसे stocks थे जो 20 SMA के ऊपर ट्रेड कर रहे थे और आज वो बढ़कर 92% हो गए। यहां पे अगर हम 50 SMA की बात करें तो हमें जबरदस्त ग्रोथ देखने को मिली है। कल तक जहां सिर्फ 79% stocks 50 SMA के ऊपर ट्रेड कर रहे थे, आज वो बढ़कर 87% हो गए। यानी इस सेक्टर में कई सारे ऐसे stocks हैं जिनमें ग्रोथ देखने को मिली है। तो यहां पे ब्रेथ पैरामीटर में मुझे दो सेक्टर दिख रहे हैं, हेल्थ केयर और एफएमसीजी। इसके बाद हम चलते हैं डिलीवरी सेक्शन में। देखिए swing trading में डिलीवरी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पैरामीटर है।
देखिए, सबसे पहले हम डिलीवरी का मतलब समझते हैं। देखिए, stock market में जितने भी stocks ट्रेड कर रहे हैं उनमें सिर्फ दो तरीके की वॉल्यूम्स होती हैं, इंट्राडे वॉल्यूम और डिलीवरी वॉल्यूम। इंट्राडे वॉल्यूम का मतलब है कि आज उस स्टॉक को कितने लोगों ने खरीदकर आज ही बेच दिया। देखिए, आप अगर इंट्राडे में खरीदते हैं किसी भी स्टॉक को, आप चाहे 9 बजे खरीदें या 2 बजे खरीदें, सवा तीन या तीन बीस के बाद आपकी पोजीशन स्क्वायर ऑफ हो जाती है। यानी अगर आप ना भी चाहें तो ब्रोकर आपके उस पोजीशन को बेच देता है। इस वॉल्यूम का हमारे स्टॉक एनालिसिस में कोई काम नहीं है, क्योंकि आप खुद ही समझिए कि आज वो स्टॉक को खरीदा और आज ही बेच दिया, तो इससे आप क्या निकालेंगे, आपको क्या समझ आएगा? कुछ भी नहीं। लेकिन डिलीवरी हमें बहुत कुछ बताती है। देखिए, मैंने आपको पहले ही बताया था कि स्टॉक में वॉल्यूम छोटे प्लेयर्स नहीं बनाते, बल्कि बड़े प्लेयर्स बनाते हैं। और अगर किसी स्टॉक में डिलीवरी की वॉल्यूम और डिलीवरी की परसेंटेज लगातार बढ़ रही है, इसका मतलब है कि बड़े प्लेयर्स ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि स्टॉक में कुछ बड़ा होने वाला है। इसी वजह से तो वो स्टॉक को इंट्राडे में ना बेचकर उसकी डिलीवरी ले रहे हैं। देखिए, यहां पे आप देख सकते हैं कई सारे सेक्टर्स हैं और इसके बगल में उनकी वॉल्यूम और उनकी डिलीवरी परसेंटेज लिखी हुई है। यहां पे आप देख सकते हैं कि शिप बिल्डिंग सेक्टर में आज लगभग 2 गुना वॉल्यूम में डिलीवरी हुई है और इसकी डिलीवरी परसेंटेज आज 53% ज्यादा हुई है। देखिए, यहां हम अदर्स को कंसिडर नहीं करते क्योंकि हमें एग्जैक्टली पता नहीं है कि इस सेक्टर में कौन-कौन से stocks आते हैं, और जब मैंने चेक किया तो इसमें कई 2 3 5 सेक्टर्स के stocks थे, इसीलिए मैं इस सेक्टर को कभी भी कंसिडर नहीं करता। देखिए, डिलीवरी चेक करते हुए आपको एक बात हमेशा याद रखनी है, यहां पे अगर आपके मार्केट कैप में कोई नेगेटिव चेंज आया है तो डिलीवरी कितनी भी बड़ी हो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि अगर प्राइस नेगेटिव है और डिलीवरी बढ़ गई तो हाई चांसेस है कि हो सकता है वो सेलिंग की डिलीवरी हो। इसीलिए आपको मार्केट कैप के नेगेटिव चेंज में डिलीवरी को कभी भी कंसिडर नहीं करना है। आपको सिर्फ उन्हीं सेक्टर्स के साथ स्टिक करना है जिसमें मार्केट कैप में एक पॉजिटिव चेंज नजर आई हो और डिलीवरी में एक अच्छी खासी उछाल देखने को मिली हो, जैसे यहां पे शिप बिल्डिंग में देखने को मिल रहा है। इसके अलावा हमें यहां पे केमिकल्स में भी एक अच्छी खासी तेजी देखने को मिल रही है। यहां पे डिलीवरी वॉल्यूम अपने रेगुलर वॉल्यूम से यानी अपने एवरेज वॉल्यूम से 69.6% ऊपर है और इसका डिलीवरी परसेंटेज 35.8% ऊपर है। यानी यहां पे ऑन एन एवरेज हर दिन 1815 करोड़ की डिलीवरी होती थी, जो आज बढ़कर 2465 करोड़ की हो गई है, यानी 35.8% डिलीवरी आज बढ़ी है। डिलीवरी चेक करने की मैं आपको एक बहुत ही गजब की स्ट्रेटजी बताता हूं। अगर आपने आज किसी सेक्टर में अपने एवरेज से 2 या 3 गुना ज्यादा डिलीवरी देख लिया तो आपको उस सेक्टर को जरूर कंसिडर करना चाहिए। आपको याद होगा पिछले कुछ दिनों से शिपिंग सेक्टर के stocks में एक बहुत बड़ा फॉल आया था और मैंने 11 जुलाई को ही अपने टेलीग्राम में अपडेट कर दिया था कि शिपिंग सेक्टर बहुत ज्यादा ओवर वैल्यूड हो चुकी है और 12 तारीख यानी उसके अगले दिन से ही शिपिंग सेक्टर गिरना शुरू हो गया था। अगर आप शिपिंग सेक्टर के कुछ मेजर stocks देखें तो उसमें 33% से ज्यादा का फॉल आया था।
लेकिन कुछ दिनों से शिपिंग सेक्टर के stocks अपने सपोर्ट जोन में सेटल होते हुए नजर आ रहे हैं और वैसे टाइम पे जब शिपिंग सेक्टर में इतनी बड़ी डिलीवरी हो तो वैसे पॉइंट को जरूर कंसिडर करना चाहिए। आपको जरूर सोचना चाहिए कि शिपिंग सेक्टर में फिर से कुछ बड़ा होने वाला है। आपको यह ध्यान रखना चाहिए कि शिपिंग सेक्टर हमेशा से इंस्टीट्यूशंस के फेवरेट रहे हैं, तो काफी चांसेस है कि सेक्टर में कुछ बड़ा हो सकता है। अब आते हैं इस वीडियो के सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट पे कि इस फीचर को आप फ्री में कैसे यूज कर सकते हैं। इसके लिए मैंने स्टॉकएज की टीम से रिक्वेस्ट की कि वो मेरे हर एक सब्सक्राइबर को एक महीने का प्रो प्लान फ्री में दें, ताकि आप इस एक महीने में स्ट्रैटेजी को सीख लें, समझ लें और थोड़ा पैसा भी कमा लें, ताकि अगर आपको अच्छा लगे और आपको लगे कि मुझे आगे कंटिन्यू करना है तो आपका अगले महीने का जो प्लान है उसका पैसा आपके पॉकेट से ना लगे, बल्कि आपने फ्री का यूज करके जितना कमाया उससे थोड़ा सा दे दिया। इसके लिए आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में एक लिंक मिलेगा, आपको उस लिंक के थ्रू रजिस्टर करना है। इसके बाद आपको स्टॉकएज के कई सारे प्लान्स दिखेंगे, जैसे प्रीमियम, प्रो और क्लब। आपको प्रो प्लान पे क्लिक करना है और उसके मंथली सब्सक्रिप्शन में जाना है। अब यहां पे आपको कुछ चार्जेस दिखेंगे। आपको मेरा coupon code TFN100 use करना है। इस coupon code को यूज करते ही आपके एक महीने का प्रो सब्सक्रिप्शन फ्री हो जाएगा। इस प्रो प्लान में आपको प्रीमियम प्लान वाले सारे फीचर्स मिलेंगे, जैसे pre built trading strategies, investment ideas, investment themes. इसके अलावा कई सारे प्रो फीचर्स जैसे सेक्टर रोटेशन, जो अभी मैंने इस वीडियो में सिखाया, सेक्टर एनालिसिस और मेरा फेवरेट चार्ट पैटर्न्स, जैसे कौन-कौन से stocks ट्रायंगल पैटर्न बना रहा है, किनमें हेड एंड शोल्डर्स पैटर्न बन रहा है, और इन जैसे तमाम कई सारे पैटर्न्स आपको इस चार्ट पैटर्न वाले फीचर में मिलेंगे। तो यूज द कोड TFN100 और इस प्रो प्लान को फ्री में यूज कीजिए। तो ब्रेड्थ के पैरामीटर से हमने दो सेक्टर्स को शॉर्टलिस्ट किया, हेल्थ केयर और एफएमसीजी। तो हमारे पास अब तीन सेक्टर्स निकल कर आए, एफएमसीजी, हेल्थ केयर और शिप बिल्डिंग। हमारा 90% काम यहीं पर कंप्लीट हो गया। अब हमें इन तीन सेक्टर्स के अलावा किसी पे ट्रेड नहीं करना है, क्योंकि ज्यादातर बड़े प्लेयर्स का मूवमेंट इन्हीं तीन सेक्टर्स में नजर आ रहा है। तो हमारा स्टेप वन कंप्लीट हो गया, जो है सेक्टर रोटेशन। तो हम अपने दूसरे स्टेप पे चलते हैं, जो है stock selection. Stock selection के लिए मैंने चार फिल्टर्स का यूज किया है और ट्रस्ट में इन चारों फिल्टर से पास होने के बाद सारे कचरा स्टॉक, सारे बेकार stocks निकल जाएंगे। आपके पास सिर्फ हाई क्वालिटी और हाई मोमेंटम stocks निकल कर आएंगे। सबसे पहला फिल्टर है मार्केट कैप, अगला फिल्टर है डेली वॉल्यूम। हम वैसे ही stocks में ट्रेड करेंगे जिसका डेली वॉल्यूम एक लाख से ज्यादा का होगा। देखिए, ज्यादा वॉल्यूम आपको लिक्विडिटी देता है और जिस स्टॉक में लिक्विडिटी जितनी ज्यादा है उसमें मूवमेंट उतना ज्यादा होता है। तीसरा फिल्टर है मंथली गेन। वैसे ही stocks में हमें ट्रेड करना है जिसका मंथली गेन 15% से ज्यादा का है। अगर कोई स्टॉक एक महीने में 15% से ज्यादा का मूव दे रहा है, इसका मतलब है कि स्टॉक में एक स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड है। और चौथा और बहुत ही इंपॉर्टेंट फिल्टर है कि वो स्टॉक डेली टाइम फ्रेम में पॉजिटिव में होना चाहिए। अगर किसी स्टॉक ने 0.2% की भी नेगेटिव क्लोजिंग दी है तो वैसे स्टॉक में ट्रेड करके हम रिस्क नहीं लेना चाहते। तो चलिए हम इन चारों फिल्टर्स को अप्लाई करके एक बहुत ही अच्छा स्टॉक सिलेक्ट करते हैं।
यहां पे हम सबसे पहले हेल्थ केयर सेक्टर को सिलेक्ट करते हैं। यहां पे आप देख सकते हैं हमें गेनर्स का ऑप्शन आ रहा है। यहां पे गेनर्स पे क्लिक करने के बाद हमें यहां पे एनएससी को सिलेक्ट करना है और वन मंथ के गेनर्स को देखना है। इससे हमारा यह मोटिव है कि हम सिर्फ हाईएस्ट गेनर्स पे ट्रेड करें। यहां पे हमें चेंज परसेंटेज दिख रहा है, इसका मतलब है कि स्टॉक एक महीने में कितने परसेंट अप हुई है। तो यहां पे मैत्रिया मेडिकेयर को आप देख सकते हैं, यहां पे एक महीने में ये स्टॉक 119.4% अप हुई है। इसके अलावा ये स्टॉक है पनाशिया बायोटेक, ये एक महीने में 72.5% अप हुई है। तो हमें देखना है कि कम से कम 15% का गेन हो। तो इसके लिए हम सबसे पहले नीचे जाते हैं और यहां पे देखते हैं 15% से कौन सा स्टॉक शुरू होती है। यहां पे हमें एग्जैक्ट 15% में इंडोको रेमेडीज मिल रही है, यानी इस स्टॉक से हम स्टार्ट कर सकते हैं। और इसके अलावा बाल फार्मा, गुफिक बायोसाइंसेस, यथार्थ, इस तरह के stocks को भी चेक कर सकते हैं। देखिए हमें इंडोको रेमेडीज मिला है। सबसे पहले हम इस पर क्लिक करते हैं और हम देखते हैं कि इसका मार्केट कैप कितना है, क्योंकि यहां पे आप देख सकते हैं हमारा सबसे पहला फिल्टर था कि मार्केट कैप 1000 करोड़ से ज्यादा का होना चाहिए। तो यहां पे हम देखते हैं कि क्या इस स्टॉक का मार्केट कैप 1000 करोड़ से ज्यादा का है। तो यहां पे आप देख सकते हैं इसका मार्केट कैप 3453 करोड़ का है, जो 1000 करोड़ से 3 गुना ज्यादा है। तो यहां पे हमारा पहला टारगेट चेक हो गया। इसके बाद हमें देखना है कि क्या स्टॉक का डेली वॉल्यूम 1 लाख से ज्यादा का है। तो यहां पे आप देख सकते हैं आपको चार्ट का ऑप्शन आ रहा है। चार्ट के ऑप्शन में जाने के बाद आप यहां पे डेली वॉल्यूम भी चेक कर सकते हैं। यह डिफॉल्टली सेट होता है, मतलब अगर आप कुछ भी सेट नहीं करेंगे तब भी आपको वॉल्यूम नीचे दिखेगा ही। यहां पे आप देख सकते हैं इसका डेली वॉल्यूम 3,43,000 है, ये 1 लाख से ज्यादा है। तो ठीक है, अब ये 1 लाख से ज्यादा है तो यहां पे हमारा दूसरा पॉइंट भी चेक हो गया। अब तीसरा पॉइंट बचता है जो मंथली गेन है, इसे तो हमने पहले ही चेक कर लिया था। चौथा पॉइंट हमारे पास बचता है कि ये डेली टाइम फ्रेम में पॉजिटिव होना चाहिए। इसका मतलब है कि डेली टाइम फ्रेम में स्टॉक में पॉजिटिव क्लोजिंग होनी चाहिए। तो यहां पे हम देख सकते हैं कि ये 4.1 यानी 4.1% अप थी, इसका मतलब है कि इसमें पॉजिटिव क्लोजिंग आई है। तो जब हमारे चारों फिल्टर्स चेक हो जाए तो तब हमें स्टॉक के चार्ट पे जाना है। यहां पे आप देख सकते हैं मैंने इंडोको रेमेडीज का चार्ट खोला है। आप देख सकते हैं यहां पे कितना ब्यूटीफुल पैटर्न बन के आया है। यहां पे देखिए सबसे पहले ये स्टॉक अपने रेजिस्टेंस के आसपास है, यानी ये स्टॉक अभी अपने ब्रेकआउट जोन पे ट्रेड कर रही है। अगर आपने स्टॉक में एंट्री ली और स्टॉक ने अगर ब्रेकआउट दिया तो कुछ ही दिनों के अंदर आपको 10% तक का अप मूव देखने को मिलेगा। अगर आपको प्राइस एक्शन नहीं आती तो आप सीधे इस इंडिकेटर टैब में जाइए और यहां पर लिखिए ईएमए, और यहां पे सबसे पहला इंडिकेटर जो खुलकर आ रहा है इस पर क्लिक कीजिए। यहां पे आप देख सकते हैं 9 ईएमए आपको डिफॉल्टली सेट है, इसे आपको चेंज करना है और इसे 9 की जगह 20 ईएमए करना है। यहां पे इनपुट्स में जाके आपको लेंथ में 20 लिखना है। इसके बगल में आप स्टाइल में जाइए और अगर आप इस ईएमए के कलर को ब्लू से किसी दूसरे कलर में चेंज करना चाहते हैं तो यहां पे आप अपने पसंदीदा कलर को सिलेक्ट भी कर सकते हैं। यहां मान लीजिए मैंने ब्लैक सिलेक्ट किया क्योंकि मुझे ब्लैक पसंद है।
इसे ओके क्लिक करने के बाद यहां आप देख सकते हैं ये स्टॉक अपने 20 डेज के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के ऊपर ट्रेड कर रही है। इसका मतलब है कि स्टॉक में बहुत ही स्ट्रेंथ बाकी है। तो चलिए अब हम जल्दी से किसी दूसरे सेक्टर के स्टॉक को देखते हैं। यहां पे आपको याद होगा कि हमने हेल्थ केयर के अलावा एफएमसीजी को सिलेक्ट किया था। तो चलिए हम एफएमसीजी पे क्लिक करते हैं और इसके बाद हम गेनर्स पे जाते हैं और यहां पे हमें वन मंथ, यहां पे देखिए वन मंथ का गेनर सेट है, तो हम सबसे पहले नीचे से शुरू करते हैं। यहां पे देखिए हमें सबसे पहले हमारा फिल्टर्स को याद कीजिए, आप फिर से फिल्टर्स को याद कीजिए। यहां पे मैंने आपको फिल्टर्स दिया था। यहां पे सबसे पहले आपको उन stocks को ही सिलेक्ट करना है जिसका मंथली गेन 15% से ज्यादा का है। तो यहां पे आप देख सकते हैं नीचे आने के बाद मुझे सबसे पहला जो स्टॉक मिल रहा है 15% से ज्यादा गेन वाला, वो है डोम्स इंडस्ट्रीज। तो चलिए हम डोम्स इंडस्ट्रीज को देखते हैं कि ये चार्ट पे कैसा लगता है। ये मैंने ट्रेडिंग व्यू में डोम्स इंडस्ट्रीज का डेली टाइम फ्रेम पे चार्ट खोला है। यहां पे आप देख सकते हैं कि स्टॉक ने एक असेंडिंग चैनल पैटर्न बनाया है। अगर मैं ट्रेंड लाइन को यहां से खींचूं तो आप यहां पे देख सकते हैं कि पहला ऊपर का रेजिस्टेंस, ये नीचे का सपोर्ट लाइन, और आप यहां पे देख सकते हैं ये स्टॉक एक असेंडिंग चैनल पैटर्न पे ट्रेंड कर रहा है। अगर आपको फिर भी प्राइस एक्शन नहीं आता तो आप सीधे यहां पे आइए, ईएमए का इंडिकेटर लगाइए और यहां पे आप देख सकते हैं ये स्टॉक अभी फिर से अपने ईएमए के ऊपर ट्रेड कर रहा है। इस स्टॉक ने ईएमए का ब्रेकआउट देकर रिटेस्ट किया और अभी ये स्टॉक एक पॉजिटिव मूव दिखा रहा है और ये ईएमए के ऊपर होने की वजह से हम ये मान सकते हैं कि स्टॉक में बहुत ही ज्यादा स्ट्रेंथ बाकी है। अच्छा, मुझसे यहां पे एक गलती हो गई कि मैंने चार में से सिर्फ एक ही फिल्टर को सिलेक्ट किया। आपको याद है कि मैंने सिर्फ 15% मंथली गेन वाला फिल्टर सिलेक्ट किया, मैंने इन तीनों फिल्टर्स को तो देखा भी नहीं। देखिए इस स्टॉक का मार्केट कैप 1000 करोड़ से ज्यादा का होना चाहिए। तो अगर हम यहाँ पे नीचे आए और यहाँ पे डोम्स इंडस्ट्रीज को सिलेक्ट करें और अगर हम थोड़ा नीचे आए तो यहाँ पे हमारे पास डोम्स इंडस्ट्रीज का एक ओवरव्यू दिया हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका मार्केट कैप 16,150 करोड़ का है, जो 1000 करोड़ से तो कई ज्यादा है। इसके बाद हम आते हैं अपने दूसरे फिल्टर पे, daily volume greater than 1 lakh. तो अगर हम यहाँ पे प्राइस के बगल में चार्ट पे क्लिक करें तो यहाँ पे मैंने आपको पहले ही बताया कि चार्ट में नीचे आपको डिफॉल्ट पैटर्न सिलेक्टेड है। यहां पे आप देख सकते हैं कि डेली वॉल्यूम 77.7 थाउजेंड है, जो 1 लाख से कम है। यहां पे भले ही हमें पैटर्न अच्छा देखने को मिला, बट स्टिल यहां पे वॉल्यूम कम होने की वजह से हम इस स्टॉक को कंसिडर नहीं कर सकते। अगर हम इस लिस्ट में थोड़ा ऊपर जाएं तो हमारे पास एक स्टॉक निकल कर आ रहा है यूरो इंडिया फ्रेश फूड्स। तो चलिए हम देखते हैं क्या इसे हम कंसिडर कर सकते हैं। तो इस स्टॉक को हम कंसिडर नहीं कर सकते क्योंकि यहां पे आप देखिए स्टॉक ने नेगेटिव क्लोजिंग दिया है और हमारे फिल्टर्स के फोर्थ पॉइंट पे हमने लिखा था कि स्टॉक में पॉजिटिव क्लोजिंग होनी चाहिए ऑन अ डेली बेसिस।
तो अगर हम इस लिस्ट में धीरे धीरे ऊपर बढ़े तो यहां पे हमारे पास एक स्टॉक निकल कर आ रहा है एडीएफ फूड्स लिमिटेड। यहां पे एडीएफ फूड्स में आप देख सकते हैं कि इसकी क्लोजिंग काफी पॉजिटिव भी है, अच्छा अपमूव भी दिख रहा है। पहला हमारा फिल्टर है मार्केट कैप देखना। तो यहां पे आप देख सकते हैं इसका मार्केट कैप 3000 करोड़ का है, तो हमारा पहला फिल्टर चेक हो गया। दूसरा फिल्टर है डेली वॉल्यूम 1 लाख से ज्यादा होना। तो अगर हम इसके चार्ट में जाएं तो यहां पे हम देख सकते हैं कि इसका डेली वॉल्यूम 4,80,000 का है, जो 1 लाख से कई ज्यादा है। दूसरा फिल्टर भी हमारा चेक हो गया। तीसरा फिल्टर तो हमें पहले ही पता है कि 15% से ज्यादा ही मंथली गेन है। ये देखिए, मैंने एडीएफ फूड का डेली चार्ट खोलकर रखा है। यहां पे आप देख सकते हैं कि स्टॉक ने रिसेंटली एक ब्रेकआउट दिया था और यहां पे रिटेस्ट करने के बाद पॉजिटिवली क्लोज हुई है। यहां पर अगर हम इसका रेजिस्टेंस ड्रॉ करें तो आप देख सकते हैं कि लगभग 258 के लेवल को स्टॉक ने तोड़ा था और ये नीचे आकर रीटेस्ट कर रहा था और आखिर में आज इसने एक पॉजिटिव क्लोजिंग दी है। तो इससे हमें समझ आता है कि स्टॉक में एक स्ट्रॉन्ग अप मूव है। अगर आपको प्राइस एक्शन नहीं आता तो आप सीधे सीधे ईएमए लगाइए। आप देख सकते हैं कि स्टॉक ने ईएमए के ऊपर क्लोजिंग दी है और कुछ दिनों के अंदर ये ईएमए और बढ़कर स्टॉक को टच करने लगेगा। तो इससे हमें यह कंफर्म हो गया कि स्टॉक एक स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड में है और हाई चांसेस है कि स्टॉक कुछ दिनों के लिए यहां कंसोलिडेट करने के बाद एक स्ट्रॉन्ग रैली दे। अब हम चलते हैं आज के आखिरी सेक्टर पे, जो है शिप बिल्डिंग। आपको याद होगा मैंने शिप बिल्डिंग को हाई डिलीवरी के बेसिस पे सिलेक्ट किया था। तो अगर इस पे क्लिक करने के बाद अगर हम गेनर्स पे जाएं तो हम देख सकते हैं कि एक महीने में स्टॉक में कोई भी गेनर्स नहीं है, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि पिछले एक महीने में इस पूरे सेक्टर में बहुत बड़ा फॉल आया था। अगर हम परसेंटेज चेंज के बेसिस पे सिलेक्ट करें तो यहां पे सबसे पहले हमारे पास आता है मैजगॉन डॉक शिप बिल्डर्स। इसका मार्केट कैप 96,000 करोड़ का है, तो मार्केट कैप देखने का तो कोई मतलब ही नहीं बनता। पॉजिटिव चेंज तो यहां पे 7.2% है। तो अगर हम परसेंटेज चेंज के बेसिस पे यहां पे देखें तो हमारे पास सबसे पहले एक स्टॉक निकल कर आता है मैजगॉन डॉक शिप बिल्डर्स। इसका मार्केट कैप 96,000 करोड़ का है, जो 1000 करोड़ से कई ज्यादा है। अगर हम पॉजिटिव चेंज की बात करें यानी पॉजिटिव क्लोजिंग की, तो आज इसने 7.2% का पॉजिटिव क्लोजिंग दिया है। तो हमारा फर्स्ट फिल्टर और फोर्थ फिल्टर टिक हो गया। और थर्ड फिल्टर को तो यहां पे कंसिडर नहीं किया जा सकता क्योंकि मंथली इसमें फॉल आया था, हम डिलीवरी के बेसिस पे देख रहे हैं, तो यहां पे थोड़ा कॉम्प्रोमाइज किया जा सकता है, लेकिन डेली वॉल्यूम के मामले में कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं चलेगा। अगर हम स्टॉक पे क्लिक करें और थोड़ी देर रुकने के बाद इसके चार्ट पे जाएं तो हम देख सकते हैं कि स्टॉक में लगभग 8 मिलियन का वॉल्यूम है। 1 लाख तो बहुत ही कम है, इसमें 8 मिलियन का वॉल्यूम है। तो चलिए हम इसके चार्ट को देखते हैं।
ये हमारे पास खुलकर आ गया मैजगॉन डॉक का डेली टाइम फ्रेम पे चार्ट। अगर आप इस स्टॉक को थोड़ा गौर से देखें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि स्टॉक एक डिसेंडिंग चैनल पैटर्न बना रही है। यहाँ पे आप देखिए इसका रेजिस्टेंस हो गया और यहाँ पे अगर मैं इसका सपोर्ट ड्रॉ करूं तो आप देख सकते हैं कि एक डिसेंडिंग चैनल पैटर्न बना रही है और अगर इस चैनल पैटर्न का ब्रेकआउट आता है तो ये स्टॉक एक बड़ी रिवर्सल कर सकती है। रिवर्सल क्यों? देखिए यहां ये स्टॉक डाउन ट्रेंड में थी और अगर ये इस चैनल पैटर्न का ब्रेकआउट देकर ऊपर जाती है तो इसके ट्रेंड में चेंज आता है, यानी इसका ट्रेंड अब रिवर्स हो गया। पहले ये बेयरिश ट्रेंड में थी, अब ये रिवर्स होकर बुलिश ट्रेंड में चले गई, इसीलिए इसे हम बुलिश रिवर्सल कहते हैं। अगर आपको इतना दिमाग नहीं लगाना है तो आप सीधे ईएमए पे क्लिक कीजिए और यहां पे आप देखिए कि स्टॉक ने ईएमए के ऊपर भी क्लोजिंग दी है, यानी डाउन ट्रेंड में होने के बाद भी ये स्टॉक ने ईएमए के ऊपर में क्लोजिंग दी है। तो अगर ये इस क्लोजिंग को 2-3 सेशन तक सस्टेन कर पाए तो उसके बाद आपके लिए एक अच्छा मूव बन सकता है। तो ये थी आज की स्ट्रेटजी। तो उम्मीद है आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिलीज के साथ शेयर कीजिए। और अगर आपको ऐसे ही एक धमाकेदार swing trading strategy देखनी है तो इस सजेशन में आ रहे इस वीडियो पे क्लिक कीजिए।